भारत माता के भारत माता के भारत माता के बंदे बंदे देश के सुस्षी प्रधान मंत्री और दुनिया के सबसे लोग प्रिय राजनेता आधनिय स्री नरेंद्र मोदे जे भारती जनता पार्टी के प्रदेश के अध्यक्स मानिय चौधरी भुपेंद्र सिंग जे भारती जनता पार्टी के बरिश्ट नेता प्रदेश सरकार के मंत्री गण सियोगेंद्र पाध्या जे ब्रजेश सिंग जे जस्वंत सेने जे मानिय सांसत और केराना लोगसवा चेतर से भारती जनता पार्टी के प्रत्यासी सि प्रदीब चौधरी जे भारती जनता पार्टी के सहरनपूर लोगसवा चेतर से लोगप्रिय प्रत्यासे सी रागहो लखन पाल सर्माचे भारती जनता पार्टी और सयोगी दलों के सभी नेताकाण और आधनिय प्रदान मंत्री जी के सागत के ले और उनका मार्ग दर्शन प्राप्त करने के ले आज या सहरनपूर मैं यहाँ पर उपस्तित सभी सहरनपूर के मेरे बैन और भाईयों आधि सक्तिमा भगवती साखंबरी की इस पावन धरा पर मैं देश के सशी प्रदान मंत्री जी का सहारनपूर वासियों की ओर से हिर्दै से स्वागत करता हूँ अविनंदन करता हूँ बैन और भाईयों आज दुनिया के सबसे बड़े राजनितिक दल भारती जनता पार्टी का स्थापना दिवस भी है मैं इसके लिए भारती जनता पार्टी के कोटी कोटी कारे करता हूँ की ओर से आधनिये प्रदान मंत्री जी का स्थापना दिवस के ओसर पर हिर्दै से अविनंदन करता हूँ स्वागत करता हूँ हमारे लिए संगठन ही सेवा है याद करिए करोना जैसी महामारी के दोरान आधनिये प्रदान मंत्री जी ने भारती जनता पार्टी के कोटी कोटी कारे करताओं को यह मंत्र दे करके जनता जनारदन की सेवा को उस महामारी में बचाने के लिए समर्पित किया था और यही कारण है कि भारती जनता पार्टी का एक-एक कार्यकरता आज देश के अंदर आम जनमानस के विस्वास का प्रतीक बन करके मोधी जी के विजन को जमिनी धरातल पर उतारने के लिए पूरी प्रतिवधता के साथ कार्य कर रहा है आज जब हम लोग सहारनपुर में उत्तर प्रदेश की लोगसभा चुनाओं की दिश्वे देश के अंदर जब 2024 के लोगसभा का चुनाओं की सुरुवात हुई है तो उत्तर प्रदेश के अंदर ये नमबर एक की लोगसभा है सहारनपुर से ही सुरुवात होती है और सहरनपूर में आजादनिय प्रधान मंत्री जी का मार्ग दर्सन हम सब को प्राप्त होगा बेनोर भाईयों हम सब सवभाग्य सालिए हैं हमने बदलते वे भारत को देखा है हम ये कैसे भारत का दर्सन कर रहे है जो भारत दुनिया के अंदर बैस्विक मंच पर एक ग्लोबल लीडर के रूप में आज जाना जा रहा है जो भारत सुरक्सिद भी है जो भारत आज अपनी वर्ड क्लास इंफ्रस्टक्चर के लिए जाना जा रहा है जो भारत दुनिया के अंदर दिकास का मॉडल क्या होना चाहिए आज भारत दुनिया को दे रहा है और यहीं नहीं गरीब कल्याण के लिए क्या कारेक्रम होने चाहिए इसका मौडल भी दुनिया के अंदर कोई दे रहा है तो भारत दे रहा है बैन और भाईयों भारत का यह मौडल क्यों यही तक सीमित नहीं है नौजमान की आजिविका हो या भारत की आस्ता का सम्मान पहले लोग हिचकते थे इन मुद्धों को ठच करने के लिए लेकिन आज कोई हिचक नहीं जो भारत का है भारतियता का है भारत के हित में है मोदी जी के नित्रत्व में उस कारे को करने में कोई हिचक नहीं उसमें कोई रुकावट नहीं कोई बैरियर नहीं और वही बैरियर आज दब धीरे धीरे सकरके समाप्तु यह है तो एक नए भारत का दर्सन हम कर रहे हैं हमारी पिड़ी सवा के सालिये कि हम नए भारत का दर्सन भी कर रहे हैं नए भारत के अंदर अपने भोस्य का निर्माण भी कर रहे हैं आने वाली पिड़ी के भोस्य कोई बना रहे हैं और हमारा सवभग्य है आज सहरनपुर में नए भारत के सिल्पकार के रूप में प्रधान मंत्री मोदी जी का मार्ग दर्शनम सब को प्राप्त हो रहे होने जा रहा है बेन और भाईयों देश का मॉडल कैसा होना चाहिए करोना कालखंड में दुनिया ने देखा लोग तांतरिक मुल्यों के साथ इतनी बड़ी आवादी जी सकती है वहां कि सभी प्रकार की विवस्टाएं उस कालखंड में कैसे दी जाने चीए कैसे प्रवंदन, कोविड प्रवंदन कैसे होना चाहिए दुनिया भोचक थी क्योंकी हमारे पास एक करस्माई नेतरुत्व मोदी जी का था करोना प्रवंदन का हो दिकास का मोडल का हो दुनिया की सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता के रुप में भारत को स्तापित करने का हो और अब तो दो दिन पहले ब्रिटेन के प्रतिश्टित माने जाने वाले एक समाचार पत्र की एक रिपोर्टिंग हम सब का ध्याना कर्शित करती है दुनिया का ध्याना कर्शित करती है उसने जिकर किया है 21, 21, 21, 21 में उन्होंने इस बात का उले किया है कैसे पाकिस्तान के अंदर चन्चन करके आतंग बादी मारे गए थे और उन आतंग बादियों को कैसे नस्ट किया गया था दा गार्डियन की इस रिपोर्ट का स्फ्रोत क्या है यहाँ वही बता सकता है लेकिन बेहनों और भाईयों एक संदेश साप है जीरो टॉलेंस भरस्काचार के खिलाब हो किसी भी प्रकार की अराजकता के खिलाब हो दुनिया के अंदर पहले जिन मुद्दों को छूने से लोग डरते थे आज दुनिया ने भी मान लिया है कि आतंगबाद दुनिया की एक चनौती है और आतंगबाद का समाधान हर हाल में होना चाहिए दुनिया कोई समस्या का समाधान से मुक्ति मिलनी ही चाहिए और भारत दुनिया के अंदर इसको नित्रत्व देगा यहाँ मोदी जी के नित्रत्व में साकार होगा इसमें कोई संदे अब किसी को भी नहीं होना चाहिए बैनोर भाईयों मोदी जी ने अंबृत काल में हम सब को एक विक्सित भारत की संकल्पना दी है और विक्सित भारत के लिए आजपुरे देश के अंदर एक नई पहस प्रारंबु हुई है यह चुनाओ भी विक्सित भारत को किस रूप में हमें आगे वढ़ाना है आपका एक वोट जनता जनारदन का एक वोट देश की तक्दीर और तस्वीर को बदलने में कैसे निर्णा एक साबित हो सकती है 2014 उसका टर्निंग पॉइंट है और 2014 के बाद लगातार देश के अंदर जो प्रिवर्तन हुए हैं यह अभी उसका अधार है और आज इसले एक वोट हमें जाती के नाम पर नहीं, संप्रदाय के आधार पर नहीं, तुष्टी करण के आधार पर नहीं, किसी भी प्रकार के बाद के आधार पर नहीं हमें तो केवल विखसिद भारत की संकल्पना के ले आने वाली पीड़ी का भूस्च उजवलो सके आने वाली पीड़ी के भूस्च को हम आगे वढ़ा सके हैं इसके लिए हमारे पास एक करस्माई नित्रित्व के रूप में मोदी जी का यससी नित्रित्व हम सब के पास है और हम उनके नित्रित्व में विक्सित भारत की संकल्पना को साकार होते वे देखेंगे इस विस्वास के साथ दोजार चौबीस के अठारवीन लोगसवाज चुनाओं के लिए पूरे देश से सीले का आवाज आ रही है उत्तर दक्सिन पूरा पस्म एक ही आवाज है और वा आवाज है कि फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार अब की बार यह आ आवाज के साथ हम सब को जुड़ जाना है और भाइनों भाइयों इस का आधार बनेगा एक एक मद्दाता को मद्दान केंदर पर ले जाने का कि आप लेकर के जाएंगे मोधी जी को इस बात के लिए अस्वस्त करिये कि आप लोग ले करके जाएंगे कोई लाप्रवाही तो नहीं करेंगे यही बात कहते हुए मैं एक बार फिर से आधनिये प्रधान मंत्री जी का सहारनपूर की स्पावंधरा पर आप सब की ओर से सहारनपूर वास्यों की ओर से हिर्दे से अबिनन्दन करता हूँ सागत करता हूँ धन्यबाद जैहन